देखेंगे Moj App Se Slow Motion videos कैसे बनाएं, moj app पर स्लो मोशन वीडियो कैसे बना सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपना वीडियो। slow motion video बनाने के लिए सबसे पहले आपको ऐप ओपन करना है। तो आप जैसे ही ऐप ओपन करेंगे तो इस टाइप के इंटरफेस पे आ जाएंगे। यहाँ पे नीचे आपको सेंटर में प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है, आपको सिंपली उस पर प्रेस करना है। तो आप जैसे ही प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे तो आप इस टाइप के इंटरफेस पे आ जाएंगे। यहाँ पे नीचे आपको point three X, point five X, one X, two X, three X करके लिखा हुआ है। तो यहाँ से आप अपने वीडियो की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर आपको इस आइकन को यहाँ से गायब करना है या क्लोज़ करना है तो आप देख रहे हैं राइट हैंड कॉर्नर में ऊपर से सेकंड ऑप्शन आपको स्पीड का दिखाई दे रहा है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो ये वाले जो ऑप्शन है वो यहाँ से चले जाएंगे। और अगर आपको स्लो मोशन और फास्ट मोशन वीडियोस बनाने हैं तो आप स्पीड के ऑप्शन को क्लिक करिए तो यहाँ पे वाले ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आपको अपना स्लो मोशन वीडियो शूट करना है तो आपको पॉइंट थ्री एक्स पे क्लिक करना पड़ेगा। ये यहाँ पे आपको पॉइंट थ्री एक्स पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो वीडियो है वो स्लो मोशन में शूट होने होने लगेगा। फिर आपका पॉइंट फाइव एक्स है उसमें भी आपका स्लो मोशन रहेगा, वन एक्स में नॉर्मल हो जाएगा, टू एक्स में फास्ट शूट होने लगेगा, थ्री एक्स में उससे ज़्यादा फास्ट शूट होने लगेगा। यहाँ पे अगर आपको वीडियो को शूट करना है तो आपको सेंटर में सर्कल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपली आपको उसको क्लिक करके रखना है। तो आप जैसे ही उसको क्लिक करके रखेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा जो वीडियो है वो शूट होने लगा है। इसको आप जैसे ही रिलीज़ करेंगे तो आप देखेंगे आपका अब आपका जो वीडियो है वो शूट हो चुका है। यहाँ पे अगर आपको वीडियो में कुछ इफेक्ट्स डालने हैं तो इसका भी ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो इफेक्ट डालने के लिए आप देख रहे हैं ऊपर आपको फ्लिप का ऑप्शन है, यहाँ से आप कैमरा को स्विच कर सकते हैं, मतलब फ्रंट और बैक कैमरा ऑन कर सकते हैं। उसके नीचे स्पीड का ऑप्शन है जो कि हमने देख चुका है उससे क्या होता है। उसके बाद फिर आपको ब्यूटी का ऑप्शन मिल जाता है। तो आप ब्यूटी के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जो भी कलर रिलेटेड चेंजेस हैं या जो भी आपको अपनी इमेज को बहुत ज़्यादा ब्राइट करना है या डल करना है या जो भी आपको इफेक्ट करना है यहाँ से आप वो इफेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद हम बैक चलते हैं, फिर आपको फिल्टर्स का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे अगर आपको अपने वीडियो में फिल्टर्स लगाने हैं तो यहाँ से आप वो भी लगा सकते हैं। इसके बाद आपको इफेक्ट्स का ऑप्शन दिखाई देता है, तो यहाँ पे अगर आपको वीडियो में इफेक्ट्स लगाने हैं तो वो भी आपको मिल जाएंगे। और फिर उसके बाद सबसे लास्ट ऑप्शन आपको टाइमर का दिखाई देता है, तो आपको अगर टाइमर लगा के इसको शूट करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। अब हम राइट के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं अब आपका जो वीडियो है वो प्रिपेयर हो चुका है। प्रिपेयर होने के बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं ऊपर से आपको फिल्टर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है जो कि हम देख चुके हैं। इफेक्ट्स का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। इफेक्ट्स में अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अगर आपको वीडियो में इफेक्ट्स लगाने हैं तो वो भी लगा सकते हैं। उसके नीचे आपको वॉइस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। राइट हैंड साइड में सबसे लास्ट ऑप्शन जो ऊपर से है वॉइस का ऑप्शन है, यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो अगर आपको अपनी वॉइस को चेंज करना है, सपोज करिए चाइल्ड की वॉइस में अगर आपको वीडियो बनाना है वो कर सकते हैं, एडल्ट है, इको है, ऐसे बहुत सारे अगर आपको वॉइस चेंज करने हैं तो वो ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। नीचे आपको साउंड्स का ऑप्शन मिलता है, अगर आपको अपने वीडियो में साउंड लगाना है तो लेफ्ट हैंड साइड में सबसे स्टार्टिंग में आपको साउंड्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है नीचे, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप अपने वीडियो में साउंड भी लगा सकते हैं। उसके बाद स्पीड हम देख चुके हैं। फिर आपको थर्ड ऑप्शन टेक्स्ट का दिखाई देता है, तो यहाँ पे अगर आपको अपने वीडियो में टेक्स्ट लगाना है तो वो भी कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको अपने वीडियो में जी I F या स्टिकर्स इंसर्ट करने हैं तो वो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप जी I F या स्टिकर इंसर्ट कर सकते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, तो आप जैसे नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अब आपका जो वीडियो है वो प्रिपेयर हो रहा है पोस्ट होने के लिए इस ऐप पे। आप देख रहे हैं आपको अपने वीडियो को पोस्ट करना है तो बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, आप अपने वीडियो का डिस्क्रिप्शन दे, दे सकते हैं। सबसे ऊपर आपको डिस्क्रिप्शन दिखाई दे रहा है, हैशटैग ऐड कर सकते हैं, किसी फ्रेंड को टैग करना है वो कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे फोर ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, अगर आपको अपनी वीडियो पे कमेंट अलाउ करना है वो कर सकते हैं, शेयर अलाउ करना है वो कर सकते हैं, अगर कोई डुएट करना चाह रहा है आपके वीडियो के साथ तो वो अगर आपको अलाउ करना है वो कर सकते हैं, और अगर आपके वीडियो को कोई अपने डिवाइस में सेव करना चाह रहा है अगर वो भी आप यहाँ पे अलाउ करना चाह रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं। जब यहाँ पे आप अपने सारे ऑप्शन का यूज़ कर ले तो आपको सबसे नीचे लास्ट में पोस्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो वीडियो है वो इस ऐप पे पोस्ट हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा।